तो स्वागत है मेरे दोस्तों जैनो लोग दिन टाइम जेमबर के नए पार्ट 18 में तो चलिए शुरू करते हैं आगे हम देखते हैं गोकु ब्लैक जिन बिरस को कहता है ये मैं नहीं होने दूँगा क्योंकि मुझे तुम पर जरा सभी विश्वास नहीं है मुझे पता है रियल गोकु भी डीमन के वज़े से ही मारा गया उसकी बातों में आके मैं पैरलर यूनिवर्स का गोकु ऐसा हर्गिस नहीं होने दूँगा ब्लैक जिन बिरस बोलता है ये तो वक्त ही बताएगा गोकु और जिर मैं सभी को मार दूँगा तब ही वेजिता देखता है और बोलता है हेई बेकर रॉट क्या तुम एतनी आसानी से अपनी बोडी का कंट्रोल दे दोगे उसे उसकी बातों में मत आना भले ही वो लौड बिरस जैसा दिखता होगा पर वो लौड बिरस नहीं है उसका रियल नाम सीपस है मुझे पता चल गिया है गोकू ग्रैंड प्रिश्ण हमें बताया है सेवेंध मेंबर आप दे डीमन किंग जो की नरक से आया है मुझे ग्रैंड प्रिश्ण ये सब पताया एक्चुली हमारी परसनालिटी का हर एक नेगिटिव वर्जन होता है और ये नेगिटिव रूप लौड बिरस का है इससे समभल के रहना होगा तुम्हें गोकू जैरो समा भी गोकू को सचेत करते हैं और बोलते हैं तुम्हें अपने इमोशन्स पर कंट्रोल रखना होगा गोकू अगर सरा सब तुमने अपने अंदर बदले की भावनाउधपन की तो सीपस तुम पर हावी हो जाएगा तब ही ग्रैंड प्रिश्ट और जारमा आपस पर लड़ने लगते हैं हम देखते हैं धीरे धीरे ग्रैंड प्रि जादिया था ग्रैंड प्रिश्ट बोलते हैं समय सब का बदलता है डीमन वह समय तुमारा था और आज का समय मेरा है तुम चाहे कुछ भी कर लो तुम मुझे हरान नहीं पाओगे समझे आर को बहुत गुस्सा आता है वह बोलता है लगता है अब मुझे अपनी फुल पाव करते हैं उन्हें देख ग्रैंड प्रिश्ट भी अपने ताकत को एक्स्क्रीम लेवल पे ले चाते हैं दोनों के बीच में घमासा नडाई होती है उनकी लडाई की एनर्जी से आसपास के प्लैनेट तबाह होने रगते हैं इतना मैसिव लेवल पर डेस्ट्रक्शन होता है लेकिन ग्रैंड प्रिश्ट असानी से दोनों डीमन्स पर भारी परते हैं आर्कॉन ये देख के भौकला जाता है आखिर ये कैसे हो सकता है ग्रैंड प्रिश्ट हम सब पर भारी कैसे पर सकता है जबकि हम अपने सारी फुल पावर को योज़ कर रहे हैं क्या है अगर ऐसा ह चलता रहा तो हम माले जाएंगे ग्रैन्प्रिश के आतों यह नहीं हो सकता है ग्रैन्प्रिश फिर बोलते हैं मुझे पता है यार कौन तुम मेरी ताकत को देखके पखला गए हो और सोच नहीं पा रहे हो कि मैं एतना ताकतवर कैसे बन गया हूं सुनो मैं बताता हूं जब तुम यहां आये थे ग्रैक सील के मदद से तो मैं और सेनों सामा यहां से चले गए थे और तुम्हें लगा था कि हम डर के भाग है पर ऐसा नहीं था हम अपने पोटेंशिल को तोड़ने के लिए अंतरक्षी ग्यान प्राप्त कर दे को गय थे ताकि अपने हिडेन कुंटल कर लिए है और यह उसी का कमाल है अर्गवान बोलता है तुमने अपने पोटेंशिल सेल को एक्टिवेट कर लिया आखिर कैसे तुमने अंतरक्षी ग्यान को कैसे अच्विव किया इसलिए हम इनके सामने नहीं टिक पा रहे है जारमा हम दोनों ग्रैंट प्रिस से नहीं इवल गिंग है अब पस वही रास्ता बचा हुआ है उसे काबू करके हम भी सेवेंद मेंबर आप दे डिवन गिंग बन जाएंगे और अपनी आर्मी को इस उनिवर्स में लाके हाँ कार मचा देंगे जारमा बोलता है आखिर ये होगा कैसे हम कैसे करेंगे को समझ नहीं आर फिर गोकू के तरफ देखता है और गोकू के पाश्ट के बारे में सब कुछ जान जाता है फिर जारमा गोकू को ट्रिगर करता है ताकि उसके अंदर सी बस डीमन गिंग उस पर हावी हो जाए जारमा बोलता है गोकू एपनी इमोशन को मत दुपाओ तुम्हारे साथ बहु वह बोलता है चुप हो जाओ ग्रैंट्फिश फॉर्ण यह सब देखके जारमा को पीची से ठाकेल देता है ताकि गोकू को थोरा से रिलीस मिल जाए और ब्रेक मिल जाए उसी का फाइदा उठाते हुए आरकॉन भी आप गोकू को ट्रिगर करने लगता है गोकू अपने ए स्माइल देखते है और गोकू फिर कहता है कि वेशुवास तो मुझे खुद पर पूरा है वेजिता और चाहां तक ठीक करने की बात है अब मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा चाहे मेरे हाथ कितने बार खून से रंगना पड़ जाए हाँ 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 वेजिता है वेजिता ह यह क्या हो गिया गोकू पर सीवस हावी हो गिया है अब वो गोकू हमारा गोकू नहीं रहा वेजिता चल्द से जल्द वहां से दूर हो जाओ सीवस तुम्हें असानी से अपना शिकार बना लेगा वह बहुत ही खुंकार है और पहर्रमी भी है आरकॉन और शारमा यह देख उसका शरीर है पर उसकी आत्मा तो मेरे कबजे में हो चुकी है मैंने क्याद करके रखा है अपने अंधर हम देखते हैं गोकू पूरे चीन से जंजीर से बना हुआ रहता है उसकी आत्मा को सीवस ने लॉक कर दिया था जिसके कराण उसकी आत्मा पूरी जन्जीर से बंदी हुई थी और गोकु भेवश हो चुका था उसकी बोडी पर गोकु की आत्मा का कोई कंट्रोल नहीं था सीबस गोकु की बोडी पर पूरा रास कर रहा था तब ही हम देखते हैं सीबस बोलता है सभी को और सभी शान्थ हो जाते है और वो कहता है पूरी काइनात का राज़ मैं ही बनूँगा सभी मेरे अधीन होगे और जो नहीं होगे उन्हें तो मरना ही होगा तो इसी के साथ ये पार्ट खतम होती है नेक्स पार्ट यानी पार्ट 19 के इंदिसार करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए शुक्रिया और गुडबाई